Hello guys, Sushant Singh Rajput case में siddarth Pithani और Rhea Chakraborty को लेकर एक बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा गाइस आप सबको पता है कि सुशांत सिंह राजपूत केस में सुशांत सिंह राजपूत की बहनें को बहनों के ऊपर एक बड़ा इल्ज़ाम लगाया गया था Rhea Chakraborty के द्वारा, और Rhea Chakraborty ने एक एफआईआर भी बांद्रा पुलिस स्टेशन में किया था, जिस पर उस दिन हाईकोर्ट ने सुनवाई करते हुए सीधा-सीधा उसको रद्द करने की भी बात की है और वो जो है केस जल्द ही रद्द भी हो जाएगा, जिससे ये साबित हो गया कि सुशांत सिंह राजपूत के ऊपर जितने भी इल्ज़ाम लगाए गए थे ड्रग्स से रिलेटेड वो सीधे-सीधे गलत है। लेकिन उसी हाईकोर्ट में जब बहस चल रही थी तो वहाँ पे जो Rhea Chakraborty के एडवोकेट माने शिंदे हैं, उन्होंने इस बात को सीधे-सीधे बोला कि सुशांत सिंह राजपूत की बहनों के कहने पर दिल्ली के एक डॉक्टर ने जो है एक प्रिस्क्रिप्शन लिखा था और उसी के प्रिस्क्रिप्शन पे जो है दवाएं चल रही थी सुशांत सिंह राजपूत के का, और उसमें Rhea Chakraborty का कोई भी हाथ नहीं है और इसमें जो मेन हाथ है वो सुशांत सिंह राजपूत की बहनों का है। लेकिन गाइज अगर आप पुराना इंटरव्यू सुनेंगे siddarth Pithani की, siddarth Pithani ने अपने पुराने इंटरव्यू में सीधे-सीधे ये बोलते हुए नजर आया कि सुशांत सिंह राजपूत की जितनी भी दवाएं थी उसको वो खुद देखता था और यही तक देखता ही नहीं था, वो डॉक्टर से लेकर आना और साथ में ही दवाओं को सुशांत सिंह राजपूत को डेली देने का काम जो है siddarth Pithani का था। और साथ में ही siddarth Pithani ने कई आरोपों, कई इंटरव्यू में ये भी बोला कि सुशांत सिंह राजपूत को जो दवाएं दी जाती थी वो Rhea Chakraborty के कहने पे दी जा-, जाती थी। मतलब जितने भी ड्रग्स से रिलेटेड जितने भी इल्ज़ाम लगाए गए हैं सुशांत सिंह राजपूत के ऊपर वो सारे के सारे गलत हैं। अब वहीं बात की जाए सुशांत सिंह राजपूत के घर पे जो रहता था siddarth Pithani, वो असल में रियल सुशांत सिंह राजपूत का फ्रेंड जो है था ही नहीं, वो Rhea Chakraborty के कहने पे जो है siddarth Pithani सुशांत सिंह राजपूत के घर पे रह रहा था। इसका कई चीज़ों से आप देख भी सकते हैं, ये कुछ फ़ोटोज वायरल हुई हैं जिसमें कि सारी की सारी फ़ोटो जितनी खींची गई हैं वो siddarth Pithani की तरफ से खींची गई हैं, जिसमें Rhea Chakraborty ने टैग करके ये बात एक्सेप्ट भी की है। तो siddarth Pithani जो है वो सुशांत सिंह राजपूत से उसका जितना अच्छा कनेक्शन नहीं था, उससे कहीं ज़्यादा अच्छा कनेक्शन उसका Rhea Chakraborty के साथ में था। तो ये बात कंफर्म हो गई कि siddarth Pithani जो है वो सुशांत सिंह राजपूत की वजह से नहीं रह रहा था सुशांत सिंह राजपूत के घर पे, बल्कि Rhea Chakraborty की वजह से, Rhea Chakraborty के कहने की वजह से siddarth Pithani जो है सुशांत सिंह राजपूत के घर पे रह रहा था। और जानबूझ के ये लोग काफ़ी दिनों से प्लानिंग कर रहे थे कि ये सारी चीज़ें सुशांत सिंह राजपूत के साथ में हो, साथ में ही जितनी भी ड्रग्स से रिलेटेड जो है सुशांत सिंह राजपूत को पता भी नहीं चलता था और उनको दवाएं भी दी जा रही थी। तो सीधे-सीधे ये कंफर्म हो गया कि सुशांत सिंह राजपूत कोई भी ड्रग्स लिया नहीं करते थे, उनके ऊपर सिर्फ और सिर्फ Rhea Chakraborty और siddarth Pithani ने ये दिमाग लगा के गेम खेला है और उनको फंसाया गया है। गाइस आपका क्या ओपिनियन है, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।